Arjun coaching classes. Arjun coaching classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आज बात करेंगे हम लोग। ग्रुप डी के रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे। मैं कोई ऐसा नहीं कि पेपर कटिंग पढ़ा रहा हूँ या कुछ नहीं, वो तो मैं ऐसे डाल देता हूँ कम्युनिटी पोस्ट में, व्यूज़ व्यूज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों। आप लोगों को मैं फॉल्स न्यूज़ होने से आप लोग को भी बचाता हूँ मैं, ठीक है। तो प्लीज़ अभी के डेट में क्या है, वेबसाइट्स पर ना जितना आप गूगल करेंगे उतना वेबसाइट वाले लोग भी पैसा कमाते हैं। इसी तरीके से ग्रुप डी रिज़ल्ट जल्द, ग्रुप डी रिज़ल्ट जल्द, ग्रुप डी रिज़ल्ट दिसंबर में, ग्रुप डी रिज़ल्ट इस तरीके से। हम भी उस समय में थे, हम भी हर चीज़ सर्च करते थे, नवभारत टाइम्स, ये टाइम्स, वो टाइम्स, इंडिया, इंडियन टाइम्स, तो बहुत सारे न्यूज़पेपर है, बहुत सारे कटिंग है, है ना, हर जगह का अपना अपना रहता है। तो ग्रुप डी रिज़ल्ट जल्द, तो रिज़ल्ट रियल में जल्द आएगा, लेकिन कितना जल्द होना है, क्या है, एक एक्सपेक्टेशन मैं बता रहा हूँ, मान करके चलते हैं ग्रुप डी रिज़ल्ट का, है ना। और जो भी है आज मैं ये इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा आप लोगों को। चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, ठीक है, और ज़रूर शेयर कीजिए। मैं हूँ अभी फ़िलहाल, मेरा नाम प्रशांत गोपाल है और मैं trackman T M four post में हूँ रेलवे में, दो हज़ार अठारह वाला, जो कि 2019 में सिलेक्शन हुआ था, 17 सितंबर 2019 में। जो मैंने पीईटी किया था उसका मैं बताऊंगा कितना इम्पोर्टेंट है ये आप लोगों का, जो 240 सेकंड से 250 सेकंड, जो मतलब 4 मिनट से 4 मिनट 10 सेकंड, 15 सेकंड तक बात थोड़ा रिस्की हो जाएगा, इसीलिए मैं कर रहा हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सेकंड्स है दोस्तों आप लोगों की लाइफ के लिए, क्योंकि रेलवे में ग्रुप डी की नौकरी भी आज की डेट में बहुत मुश्किल से मिलती है, तो वो आपको कैसे कवर करना है वो बताऊँगा। ठंड मौसम में आ, होगा पीटी, इससे आप लोग को फ़ायदा का बताऊंगा गर्मी की तुलना में। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी के समय में दोस्तों 35 से 40 परसेंट लोग ही पीटी टाइमिंग पर कर पा रहे हैं, मतलब रनिंग 4 मिनट 15 सेकेंड के अंदर कर पा रहे हैं। अभी एक छोटा सा सर्वे होता है, हज़ार दो हज़ार कैंडिडेट्स लोगों में ही इतना रहता है, और ये ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा होगा तो 40 से 45 परसेंट ही पीटी पास कर पाएंगे। ये कटु सत्य है, क्योंकि आ, सही बताऊं तो सही टाइमिंग पर लोग अवेयर नहीं होते, आंसर की का वेट करते हैं, रिज़ल्ट का वेट करते हैं तब दौड़ेंगे, ये सब नहीं होना। फिज़िकल के लिए तो कम से कम मैं तो बोलता हूँ 2 महीना लगना ही है। तो अभी मैं लास्ट आप लोग का जो 1.5 महीना बचा है उसका मैं बताऊंगा कैसे करना है। देखिए, दिसंबर 1 से 15 के बीच में रिज़ल्ट आना ही है, संभव है, पूरा गारंटी है रिज़ल्ट, है ना, एक्सपेक्टेशन है और यही होगा। ज़्यादा से ज़्यादा 15 से नहीं हुआ तो 20 दिसंबर तक आ जाएगा। और पीटी जनवरी महीना में 1 से 30 जनवरी तक मान करके चलिए आप लोग का होता है, क्योंकि एक नोटिफिकेशन के अनुसार, आरआरबी के एक नोटिफिकेशन के अनुसार 30 मार्च तक any how group D complete करना है और उसी तरीके से एनटीपीसी का लेवल वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स भी कंप्लीट हो जाना है, उतना वहाँ तक है ना, क्योंकि अभी दो तीन दिन पहले ही टेंटेटिव शेड्यूल आया था एनटीपीसी का, ठीक है। तो मैं अभी आप लोग को ये बताऊंगा कि ठंड मौसम में आप लोग को क्या फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि आप लोग का रिज़ल्ट जल्दी आना, मतलब दिसंबर में रिज़ल्ट आएगा तो आप लोग का पीटी एटलीस्ट ठंड में हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। <coughs> कारण ये है क्योंकि दोस्तों धूप कम लगेगा, ठंड मौसम का धूप उतना तेज़ धूप नहीं होता एज़ कंपेयर टू गर्मी के तुलना में। उसमें क्या होता है, बॉडी ऑलरेडी डिहाइड्रेट होता है और इतना टाइमिंग लगता है, मान करके चलिए एक दिन में हज़ार स्टूडेंट लोग कभी लेते हैं, ठीक है, तो हज़ार स्टूडेंट को ढाई सौ ढाई सौ करके भी लेते हैं, है ना, टाइमिंग में। तो मैं एक तो सिर्फ ये अंदाज़ा बता रहा हूँ, ढाई सौ को आप मान करके चलिए एक शिफ्ट में ढाई सौ है, लेकिन उसमें एक शिफ्ट में मान करके चलिए तीस से चालीस लोगों को दौड़ाते हैं, ठीक है, हम लोग के में उसमें। तो टाइमिंग लगभग आठ नौ बजे से शुरू होता है पीटी, साढ़े नौ बज जाता है और ये एक से दो बजे तक भी टाइमिंग ले लेता है दोपहर को। तो ये जो लास्ट शिफ्ट वाले लोग को दौड़ना रहता है, उन लोग उस समय तक एक तो भूखे रहते हैं, पानी पिए कि नहीं पिए कि नहीं, क्योंकि पानी ज़्यादा पीने से पेट में दर्द होता है। तो आप लोग को पानी एकदम सिर्फ प्यास बुझाने के लिए पीना है उस समय, ठंडा पानी मत पीजिएगा, है ना, हल्का पानी पीजिए और एक बॉटल में लेकर के जाइएगा, ठीक है। डिहाइड्रेट होने का इसलिए कम रहेगा दोस्तों क्योंकि ठंड मौसम रहेगा, तो इससे आप लोग को एक वो रहता है। और क्या है, नशीली पदार्थ का सेवन ना करें, रनिंग है, पाँच सेकेंड तक इम्प्रूव हो सकता है दोस्तों इसी मौसम के कारण, ये फ़ायदा होना होना है, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। ठंड मौसम में लोग अच्छा खाना भी खाते हैं, ठीक है, एज़ कंपेयर टू गर्मी में। और एक दिन पहले आप एकदम लाइट ही भोजन करें, मतलब रोटी सब्जी खाइए, ज़्यादा हैवी नहीं। मैं तो बोलता हूँ पंद्रह दिन तक अवॉइड ही कीजिएगा, लास्ट पंद्रह दिन तक ऑयली मटेरियल्स को, पेट को एकदम क्लियर रखना है। सलाद वलाद का सेवन करेंगे तो आप लोग का पाचन तंत्र अच्छा रहेगा, डाइजेस्टिव सिस्टम, उसमें आप लोग को रनिंग में भी मदद होगा। जी जान लगा दीजिए दोस्तों, यही आप लोग का 240 सेकेंड से 250 सेकेंड जो है ना, यही अंतिम है और यही अंतिम अवसर है। आप लोगों ने दो तीन चार साल उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तक प्रिपरेशन किया है और अभी आप लोग का यही चार से मिनट से चार मिनट दस सेकंड तक आप लोग का अंतिम है। इसके बाद आप लोग का रिजल्ट आएगा, डायरेक्ट होना है। मेडिकल में बहुत कम छटते हैं, groupd में ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होता मेडिकल में, ठीक है।
अब ये मैं बता रहा हूँ कि ये पट्टी यहाँ पर से मान करके चले शुरू करते हैं, ठीक है। 200 मीटर का एक राउंड रहता है, एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड, चार राउंड, पाँच राउंड, आप लोगों को खुद दौड़ना होगा। ज़रूरी नहीं कि ये 200 मीटर का होता है, प्रायः जगह 200 मीटर का होता है, अगर कहीं जगह 250 का हो गया तो चार राउंड होगा। आप लोग को यह स्वयं गिनना पड़ेगा, कोई आप लोग को बताएगा नहीं कि आ, कितना राउंड हुआ। आप लोग को जहाँ से स्टार्ट किए, जैसे ही आप पट्टी टच करने के बाद यहाँ से स्टार्ट किए, आप लोग का टाइमिंग शुरू हो जाएगा। और आप लोग दिमाग में रखना है कि पहला राउंड है, दूसरा राउंड है, तीसरा राउंड है, चौथा राउंड है, पांचवा राउंड है। घड़ी पहनने का अलाउ नहीं करते हैं, ठीक है, बहुत कम जगह घड़ी पहनने को अलाउ करते हैं। मेरे मैं जिस दिन रनिंग किया था उस समय घड़ी हम लोग पहन के दौड़े थे, उस समय नहीं पता क्या था कि हम लोग को रनिंग का अलाउ कर दिया था। वैसे भी घड़ी से मेरे ख्याल से कोई वो नहीं होगा, बस ये है कि एक एक्सपेक्टेशन आप लोग को दस पाँच दस सेकंड बचा देगा कि हाँ यार इतना समय बचा है। तो मैं अपना एक अंदाज़ा बता रहा हूँ, दो आ, तीन मिनट बावन सेकंड में मैं जो किया था, दो सौ बत्तीस सेकंड होता है दोस्तों, ठीक है। तो वो कैसे किया रहा हूँ ये एक एक्सपेक्टेशन है। मैं स्टार्टिंग का जो 200 मीटर है ना वो बहुत तेज़ मार दिया था 40 सेकंड में, वैसे ही 400 मीटर भी था। फिर धीरे धीरे मैं थकते गया, 50 सेकंड, 50 सेकंड, बावन सेकंड, आखिरी 800 से जो 1000 मीटर का था वो बावन सेकंड लगा दिया रहा हूँ। तब जाके दो मिनट बत्तीस सेकंड में मैं ए, तीन मिनट बावन सेकंड में मैं कर दिया था पीटी पास। और एक एवरेज में भी देखिए, अगर 100 मीटर जब आप स्प्रिंट रनिंग करोगे, तेज़ रनिंग करोगे, तो आपका कम से कम 13 से 14 सेकंड आना ही चाहिए 100 मीटर को, ठीक है। इस इस फिटनेस पे हो तो आप समझ जाओ आप बहुत अच्छे फिटनेस में हो, क्योंकि मैं उस समय पैंसठ से सड़सठ किलो में था और मेरा इतना अच्छा था कि तेरह से चौदह सेकंड में सौ मीटर हो जाता था। लोगों का मैं मान रहा हूँ ये उतना कुछ खास नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से बहुत अच्छा है। ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो वो तो ग्यारह से बारह सेकंड भी मार देंगे जो ग्रुप डी की तैयारी कर रहे होंगे। और दस सेकंड तो आप लोग जानते ही नेशनल रिकॉर्ड है, नौ दशमलव पाँच आठ में तो वर्ल्ड रिकॉर्ड है सौ मीटर का, उसेन बोल्ट का। तो ये जो एक आंकड़ा है दोस्तों, मैं एक मैथमेटिकली मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप लोग को 200 सेकंड 45 सेकंड के 200 मीटर 45 सेकंड भी लेते हो आप लोग तो 225 सेकंड जो कि हो जाएगा तीन मिनट 45 सेकंड, ठीक है। इसको हम 50 सेकंड में भी एवरेज में लेते हैं ना, तो ये कितना हो जाएगा 250 सेकंड्स और चार मिनट 10 सेकंड। आप लोग को 50 मीटर का 50 सेकंड का भी एक एवरेज में लेते हैं तो चार मिनट 10 सेकंड में आप लोग का पीटी हो जाएगा। और यही आप लोग को लेना है, दो मिनट पचपन सेकंड के ऊपर हुए तो आप लोग डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। तो आप लोग खुद अंदाज़ा लगाइए कि मैं दो दो सौ मीटर, दो दो सौ मीटर, दो दो सौ मीटर, दो दो सौ मीटर को किस तरीके से मारूँ, ठीक है। एक तो मैं आप लोग को बता दिया पैंतालीस सेकंड में करोगे तो दो सौ पच्चीस होगा सेकंड, मतलब चार मिनट पैंतालीस सेकंड, जो कि काफ़ी अच्छा टाइमिंग है। उसके नीचे भी मार रहे हैं, मुझे पता है तीन मिनट से तीन चालीस तक मार रहे होंगे कैंडिडेट्स लोग, लेकिन जो बहुत कम प्रैक्टिस किए हैं, दो महीना का प्रैक्टिस किए हैं, उन लोग के लिए काफ़ी अच्छा टाइमिंग है। तो आप लोगों का ये जो 240 सेकंड है, आप लोग इसमें बहुत फोकस कीजिए, ठीक है, बहुत अच्छा अपना सेवन रखिए और लगातार मेहनत कीजिए। बाकायदा हाथ पैर दर्द देता है तो उसके लिए अपना मालिश कराइए, है ना, हाथ पैर में तेल में मजबूत होना चाहिए आप लोगों को। दूध पीजिए, उसमें क्या कैल्शियम होता है, मजबूत होती है हड्डियाँ, ठीक है। वैसे मैं बता चुका हूँ क्या क्या सेवन करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए करके। तो ये एक अंदाज़ा है दोस्तों, आप लोग रिज़ल्ट, आप लोग का जितना अच्छा रिज़ल्ट जल्दी होगा, आप लोग का मौसम उतना ही अच्छे मौसम में आप लोग का ग्रुप डी का होगा पीटी, और आप लोगों को रनिंग में पाँच से दस सेकंड तक बचेगा एज़ कंपेयर टू गर्मी में, क्योंकि उस समय बारह से दो बजे के बीच में हालत ख़राब हो जाता है। तो ये एक प्लस पॉइंट होने वाला है आप लोगों के लिए, ठीक है दोस्तों। जैसे ये जो था मार्च 2019 का बता रहा हूँ, चार मार्च को रिज़ल्ट आ जाता है और कि पीटी के लिए होगा कि नहीं, है ना। और अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस में पैंतीस सौ लोगों का लगभग S C C R Bilaspur zone में पीटी हो जाता है। उसमें सत्रह सौ, सोलह सौ से लोग ही पीटी क्वालिफाई करते हैं और आखिरी में पीटी के बाद भी मेरिट बनता है ग्यारह सौ फिफ्टी नाइन पोस्ट की, उसमें भी लगभग हज़ार कैंडिडेट्स, नौ सौ पचास कैंडिडेट्स लोगों का सिलेक्शन होता है। फिर धीरे धीरे वेटिंग में कैंडिडेट्स क्लियर करते हैं। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगा, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस पर फोकस कीजिएगा कैसे आप लोग टाइम मैनेज करें। चालीस सेकंड लेते हैं, पैंतालीस सेकंड लेते हैं, पचास सेकंड, इससे ज़्यादा मत लीजिए दो सौ मीटर को ऑन एन एवरेज अगर मैं पूरा कैलकुलेट करूँ। लास्ट को अगर आप लोग तीस से चालीस सेकंड में मार देंगे, आप लोगों की अच्छी बात है, ठीक है। दो सौ मीटर को अगर बीस सेकंड में मारते हैं तो, तो वर्ल्ड रिकॉर्ड टाइप का है, अठारह से बीस सेकंड में वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो तीस से चालीस सेकंड बीच में मारिए और लगातार प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा रनिंग कीजिए, है ना, थाई मजबूत कीजिए, अपना ये पैर का ये वाला बोन को मजबूत कीजिए। तो आज के वीडियो में इतने ही दोस्तों, चैनल के साथ बने रहिए, जल्द ही आने वाला है रिजल्ट, इतना आप लोग उम्मीद कीजिए, ठीक है। मैं कोई पेपर कटिंग नहीं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन अपना एक अनुमान बता रहा हूँ। ओके दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।